Welcome to English Baba channel. Class 10 history से चैप्टर नंबर 3 है the making of a global world. आज हम करेंगे इसके question answer, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, give two examples of different types of global exchanges which took place before the 17th century. ऐसे ग्लोबल एक्सचेंजेस, ग्लोबल का मतलब जो पूरी दुनिया से रिलेटेड हो, बाहर के हों इंडिया से, एक्सचेंजेस के बारे में बताना है जो सेवनटीन सेंचुरी से पहले हो। Choosing one example from Asia और वन एग्जांपल फ्रॉम अमेरिका। तो ग्लोबल एक्सचेंजेस बताने हैं आपको सेवनटीन सेंचुरी से पहले, और उसको ये भी बताना है, एक एग्जांपल आपको देना है एशिया का और एक एग्जांपल देना है आपको अमेरिका का। तो पहला एग्जांपल हम एशिया का दे रहे हैं। एशिया में ही इंडिया आता है चिल्ड्रन, तो आपको पता होगा इंडिया से यानी कि एशिया से हमारे मसाले, हमारा जो, अ, कॉटन क्लोथ था, ये सब जाता था यूरोप में, और इसके बदले हमको क्या मिलता था, यूरोप से हमको मिलता था गोल्ड मिलता था, सोना मिलता था। तो पहला पॉइंट आप क्या लिख सकते हो, एशियन कंट्रीज, ये वाला दिख रहा है, Asian countries exported clothes and spices to Europe. Asian countries से क्या जाता था यूरोप में, कपड़ा जाता था, स्पाइसेस मसाले जाते थे, इन एक्सचेंज ऑफ गोल्ड, और उसके बदले हमें क्या मिलता था, गोल्ड मिलता था, ठीक है, सोना। दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे चिल्ड्रन, आपको पता होगा बहुत सारे फूड ऐसे थे जो जिनकी इन्वेंशन सबसे पहले डिस्कवरी अमेरिका में हुई थी, जैसे कॉर्न है, टमाटो है, पटेटो है। तो बहुत सारा फूड है जो यूरोप में एक्सपोर्ट किया जाता था और इसके बदले यूरोप क्या देता था, गोल्ड देता था। तो हमें एक एग्जाम्पल एशिया का लेना था, एक अमेरिका का। तो सेकंड पॉइंट हम क्या लिखेंगे, सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे America exported food to Europe. America क्या भेजता था, फूड भेजता था Europe in exchange of gold, ठीक है, और बदले में क्या लेता था, gold during the colonial period. तो गाइज इस तरह से अगर आप ये दो पॉइंट्स लिख के आओगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अब ये, ये जो रेड वाला पोर्शन है ये क्या है, देखो क्वेश्चन में से ही मैंने ये चीज लिख दी है, the examples of the different types of global exchanges that took place before seventeen century are as follows, ठीक है, और उसके बाद ये दोनों पॉइंट्स आप लिखाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, explain how the global transfer of disease in pre modern world help in colonisation of the Americas. Question ये कह रहा है किस तरह से डिसीज के ट्रांसफर होने से जो अमेरिका है उसका कॉलोनाइजेशन हो पाया। अब यार यूरोप के जो, जो लोग थे ना, बड़े क्लेवर लोग थे, इन्होंने देखा यार अमेरिका वाले तो मस्त रह रहे हैं, संसार से वर्ल्ड से कटे हुए, अपनी मस्त लाइफ चल रही है। अब इसको काबू में कैसे किया जाए, इनको हराया कैसे जाए, इनको अपना यहाँ पे अपनी कॉलोनी कैसे बसाई जाए।
इन्होंने क्या किया, इन्होंने देखा कि यहाँ पे तो किसी को कोई डिसीज है ही नहीं, तो क्यों ना यहाँ पे इन्फेक्टेड लोग छोड़ दिए जाएं जिनको डिसीज है। हमारे यहाँ के जैसे जो लोग हैं, आपने देखा होगा कम्युनिकेबल डिसीजेज होती हैं। अब यहाँ के जो लोग थे यूरोप के, ये तो इससे क्या हुए थे भाई, पहले भी थे तो इनमें तो एंटीबॉडीज बन चुकी थी, है ना, ये तो इम्यून थे। लेकिन जैसे ही ये लोग अमेरिका में आए, छुप छुप के रहने लगे, अमेरिका के लोग बीमार पड़ने लगे और मरने लगे। और इस तरह से इन्होंने बिना युद्ध लड़े, बिना लड़ाई लड़े भी अमेरिका को हरा दिया और उसको कॉलोनी बना लिया काफी सारे पार्ट्स को। तो आंसर देखो कैसे लिखेंगे। The Europeans knew very well that disease like chicken pox is new to America. Europeans को ये वाली बात बहुत अच्छे से पता थी कि भाई साहब चिकन पॉक्स जो है इनके लिए तो एक नई बीमारी है। So number of infected people from Europe move to different parts of America. देख रहे हो भाई साहब कि कई सारे इन्फेक्टेड पीपल जिनको बीमारी थी ऑलरेडी, वो यूरोप से कहाँ पे आ गए, अमेरिका में आ गए। And this disease started spreading, और इस तरह से ये बीमारी फैलने लगी। Resulted in deaths of many American, जिससे कई सारे अमेरिकन लोगों की डेथ हो गई, मर गए बेचारे। This way Europeans were able to colonize them, और इस तरह से यूरोपियंस की जीत हो गई और वो अमेरिका के काफी पार्ट्स को कॉलोनाइज करने में सफल हो गए। Next, write a note to explain the effects of the following. आपको इफेक्ट्स बताने हैं। The British government decision to abolish the corn law. जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कॉर्न लॉ को अबॉलिश यानी खत्म कर दिया तो इसके इफेक्ट क्या हुए। सबसे पहले हम ये समझेंगे कॉर्न लॉ था क्या। एक्चुअली ब्रिटेन में क्या होता था, बहुत सारा कॉर्न यानी अनाज बाहर से आता था। जब बाहर से अनाज आता था तो वहां के जो फार्मर्स हैं उनको नुकसान हो रहा था। अब वहां के फार्मर्स ने सरकार से कही कि ऐसा करो आप कॉर्न लॉ लगा दो। कॉर्न लॉ लगा दो मतलब बाहर से अनाज को आने मत दो, यहाँ के लोग हमारा ही अनाज खाएं। तो सरकार ने इनकी बात मान ली, कॉर्न लॉ लगा दिया कि अब बाहर से कोई अनाज नहीं आएगा, जिससे वहां के फार्मर्स को फायदा होने लगा भाई साहब। लेकिन अब क्या हुआ, धीरे धीरे जो अनाज है वो इतना ज्यादा, उसकी प्राइस इतनी बढ़ गई, कॉस्ट इतनी बढ़ गई कि लोग परेशान हो गए। अब जब लोग परेशान हो गए, लोगों ने गवर्नमेंट से डिमांड करी कि प्लीज ये जो कॉर्न लॉ है इसको हटा दिया जाए ताकि बाहर से सस्ता अनाज आए। और फिर बाहर से सस्ता अनाज आने लगा। सरकार ने इनकी बात मान ली। अब सरकार ने जब इनकी बात मान ली तो ये जो किसान जिस, जो जिनकी पहले मतलब बहुत मजे आ रहे थे, जो बहुत पैसे कमा रहे थे, इनका काम धंधा बंद हो गया। अब इनका जब काम धंधा बंद हो गया तो इन्होंने नया काम चालू कर दिया, फैक्ट्री वगैरह में काम करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो आंसर देखो कैसे लिखेंगे। Due to the abolition of corn law, corn law खत्म होने की वजह से the British farmers migrated to cities, क्योंकि जो फार्मर्स थे उनका काम बंद हो गया। पहले तो भाई उनके मजे आ रहे थे, खूब पैसा कमा रहे थे, लेकिन अब जो बाहर से अनाज आ रहा था वो कैसा था, चीप यानी सस्ता था, तो लोग सस्ता अनाज खरीदने लगे, इसलिए इनका काम धंधा बंद हो गया। तो ये शहरों की तरफ मूव कर गए, टुक अप अदर प्रोफेशन, और किसी दूसरे काम धंधे में ये लोग लग गए।
Next, the coming of the rinderpest to Africa. अब इसके इफेक्ट क्या हुए जब रिंडरपेस्ट अफ्रीका में आया? अभी हमने पढ़ा था कि यूरोप के लोगों ने अमेरिका को कॉलोनाइज करने के लिए क्या किया था, चिकन पॉक्स का यूज किया था, डिसीज का। तो ऐसे यूरोप के लोगों ने देखा यार ये अफ्रीका के लोग तो बड़े मजे में रह रहे हैं, इनके पास इतने सारे जानवर हैं। अब अगर जानवर होंगे, कैटल होंगे तो दूध, दही, घी, मक्खन भी मिल रहा है, मीट भी खाने को मिल रहा है और थोड़ी बहुत खेती कर लेते हैं, मजे से रहते हैं। तो अगर अफ्रीका को कॉलोनाइज करना है तो कुछ ऐसा करो कि इनका काम धंधा बंद हो जाए। तो इन्होंने क्या किया, यूरोप वालों ने जानबूझ के इन्फेक्टेड जानवर भेज दिए जिनको बीमारी थी। तो वो बीमारी दूस-, एक से दूसरे में, दूसरे से चौथे में, इस तरह से बीमारी फैलती गई और जो लगभग 90% जो लाइव स्टॉक था, कैटल थे, वो मर गए। इनका काम धंधा बेचारों का बंद हो गया। अब फाइनली इनको जो अंग्रेज लोग थे उनके आगे उनके काम करने पड़े। आंसर देखो, ड्यू टू रिंडरपेस्ट, इस बीमारी की वजह से the livelihoods of the Africans were destroyed. Livelihood का मतलब है काम धंधा, उनका जो काम धंधा था जानवरों को है ना पालना वगैरह, उनसे जो भी है पैसे कमाना, वो डिस्ट्रॉय हो गया। And as a result Europeans were able to colonize the Africans easily. और इसका असर ये हुआ कि यूरोपियंस लोग अफ्रीकन्स लोगों को भी कॉलोनाइज कर पाए, मतलब उन पे अपना दबदबा बना पाए। तो हमने एक चीज देखी कि यूरोप वालों ने अमेरिका को भी और अफ्रीका को भी, दोनों को ही डिसीज से, बीमारी से काबू में कर लिया। Next, the death of the working age in Europe because of the world war. अब ये कह रहा है जो वर्किंग एज थी भाई साहब वो खत्म होने लगे, किसमें? वर्ल्ड वॉर की वजह से। इसका इफेक्ट क्या हुआ? अच्छा मुझे ये बताओ, अगर युद्ध होगा, बैटल होगा, लड़ाई होगी, तो उसमें 10 साल का बच्चा लड़ाई लड़ने के लिए जाएगा या 80 साल का बूढ़ा जाएगा? आप कहोगे कि सर कैसी बहकी बहकी बात कर रहे हो, बच्चे या बूढ़े थोड़ी जाएँगे, जवान जो लोग हैं, जो लोग 22 साल के हैं, 25 साल के हैं, 30 साल के हैं, 35 साल के, ये जाएँगे। तो सारे लोगों को जबरदस्ती जब वॉर में भेजा जाने लगा, वॉर में जाओगे तो भाई मरोगे भी, घायल भी होगे, बहुत सारी डेथ हुई। तो जो, जो लोग अक्सर फैक्ट्री में जाते थे, किसी कोई काम धंधा करते थे, जब इन लोगों की मौत हो गई तो क्या हुआ, जो लेडीज थी उनको घर संभालने के लिए घर से बाहर आना पड़ा, फैक्ट्री में काम करना शुरू करना पड़ा। तो ये असर हुआ। आंसर देखो, due to the death of young man in world war, world war में कई सारे यंग लोगों की, अ, मौत होने की वजह से the women came out to work and they improve their position in the society. औरतों को काम करने बाहर आना पड़ा और इस तरह से औरतों की जो हालत है वो भी सोसाइटी में सुधर गई। गाइज अभी तक इस वीडियो को यार एक लाइक नहीं किया ना तो लाइक कर देना, ऐसा वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। मैं 3 तक काउंट करूंगा, 1 2 3। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। Next question, The great depression on the Indian economy. Children अब क्या हुआ, एक टाइम ऐसा था जब भारत के लोग, भारत के किसान अपना जो अनाज है वो बाहर एक्सपोर्ट करते थे। अगर बाहर एक्सपोर्ट होगा तुम्हारा अनाज तो तुमको उसका पैसा भी ज्यादा मिलेगा। लेकिन अब वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, लोग अपने काम धंधे में लग गए, अब उतनी ज्यादा मांग थी नहीं, ठीक है, तो वो जो सेल जो थी वो 90% कम हो गई, ठीक है। जब पैसा ही नहीं आएगा, उधर अंग्रेज लोग हमसे, हमारे लोगों से टैक्स लेते थे, उन्होंने टैक्स भी कम नहीं किया, तो ये असर हुआ। आंसर देखो, Indian farmers were not able to export their grain like earlier. Indian farmers जो है अपनी ग्रेन को बाहर की तरफ क्या नहीं कर पा रहे थे, एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे थे, रिजल्टिंग इन रेवेन्यू लॉस, जिससे पैसे में कमी आ रही थी। Yet the British government did not decrease the tax, लेकिन फिर भी ये अंग्रेज इतने गंदे थे कि इन्होंने कोई भी जो टैक्स था वो भी कम नहीं किया कि चलो यार तुम पैसे नहीं कमा रहे, तुम्हारा काम धंधा रुक गया, चलो इस बार तुमसे टैक्स नहीं लेते। लेकिन इन लोगों ने फिर भी टैक्स लेना चालू रखा। And this led to massive unrest in India. भाई इससे तो हू हा मच गई, मतलब तबाही सी मच गई एक तरह से इंडिया में। The decision of MNCs to relocate production to Asian countries. अब एमएनसीज क्या होती है, मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन या मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं। जैसे मान के चलो चाइना की एक कंपनी है, वो कार बनाती है, अब वो कार बना के अमेरिका में भेजे, कार बना के इंडिया में भेजे, कार बना के कहीं और भेजे। इससे बढ़िया उन्होंने क्या सोचा कि हम यार अपना एक प्लांट इंडिया में डाल देते हैं, एक प्लांट अमेरिका में डाल देते हैं, एक प्लांट मैक्सिको में डाल देते हैं। उससे हमें क्या फ़ायदा होगा, हमारी जो कॉस्ट लगती है ना यहाँ से गाड़ी को यहाँ भेजो शिप में, उसमें वो बच जाएगी। और दूसरी बात, जब अमेरिका में प्लांट डलेगा और इंडिया में प्लांट डलेगा तो वहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा, नौकरी मिलेगी, मतलब जॉब भी बढ़ेगी, जॉब बढ़ेगी तो पैसा भी बढ़ेगा, तो मतलब सबका फायदा ही फायदा, यही हुआ। Due to the relocation of MNCs to Asian countries, जब एमएनसीज एशियन कंट्रीज में आने लगी तो एशियन इकोनॉमीज ग्रू, तो जो ग्रू भाई नौकरी बढ़ेगी तो पैसा बढ़ेगा, तो इकोनॉमी बढ़ने लगी, मैनीफोल्ड, कई गुना बढ़ गई। And there was an increase in employment. भाई कोई भी फैक्ट्री लगेगी, उसमें मशीनें लगेंगी, उसमें काम करने के लिए लोग तो चाहिए, तो फिर लोगों को नौकरी भी मिलेगी, जब नौकरी मिलेगी तो पैसा मिलेगा, तो इस तरह से फायदा ही फायदा। Give two examples from history to show the impact of technology and food availability. अब वो कह रहा है कि पुराने हिस्ट्री में से दो ऐसे एग्जाम्पल दो टेक्नोलॉजी के और फूड अवेलेबिलिटी के। चिल्ड्रन क्या हुआ, जब ट्रेन्स आ गई तो हाई स्पीड ट्रेन्स की वजह से जो सामान है वो एक जगह से दूसरी जगह तक इजीली भेजा जाने लगा। छोटी छोटी हल्की कारें भी आ गई, वैगन्स भी आ गए। उधर आपने पढ़ा होगा रेफ्रिजरेटेड जो फ्रिज वाले थे, शिप थे, वो भी इजी, वो भी बनाए गए। पहले क्या किया जाता था, जो मीट को जब ट्रांसपोर्ट किया जाता था तो वो सड़ जाता था, ठीक है, लेकिन अब मीट को डायरेक्टली जो फ्रिज वाले रेफ्रिजरेटेड वाले शिप्स थे इसमें भेजा जाने लगा। आंसर देखो, तो पहले तो ये पूरा क्वेश्चन से here are the two examples from history, ये आप क्वेश्चन में से ही उतार दोगे। Number one, faster railways made the transport of food easy. भाई जो रेलवेज आई, रेलवे की वजह से जो ट्रांसपोर्ट है फूड का वो ईजी हो गया, और जिससे जल्दी जल्दी जब वो ट्रांसफर होने लगा तो फूड की जो कॉस्ट है वो भी कम हो गई। दूसरा क्या होगा, रेफ्रिजरेटेड शिप्स। पहले एनिमल्स को डायरेक्ट भेजा जाता था, जिंदा जानवरों को। अब जिंदा जानवरों को ले जाने में बड़ी दिक्कत थी, कुछ बीमार हो जाते थे, कुछ रास्ते में ही मर जाते थे, कुछ में बीमारी लग जाती थी, ठीक है। लेकिन अब रेफ्रिजरेटेड शिप्स आने की वजह से डायरेक्ट मीट भेजा जाने लगा एक जगह से दूसरी जगह। What is meant by Bretton Woods agreement? अब ब्रेटन वुड अग्रीमेंट क्या है? अब वर्ल्ड वॉर वन हुआ, वर्ल्ड वॉर बार बार बैटल हो रहे थे, युद्ध हो रहे थे। अब लोगों को ये समझ आने लगा कि यार युद्ध से ना, वॉर से किसी का कोई फायदा नहीं है, लोग मर रहे हैं, वॉर वॉर में पैसा बहुत खर्च हो रहा है। तो ब्रेटन वुड अग्रीमेंट एक मीटिंग हुई जिसमें काफ-, काफी सारे कंट्रीज आए। चिल्ड्रन, ये जो मैंने इमेज आपको दिखा रखी है रियल इमेज है ब्रेटन वुड अग्रीमेंट की। इस अग्रीमेंट में ये डिसाइड किया गया कि भाई अब फाइनली इकोनॉमी पे ध्यान दिया जाना चाहिए। इकोनॉमी मतलब पैसा कमाने पे। अब यार, अ, ये छोड़ो, लड़ाई लड़ाई वड़ाई छोड़ो, बैटल छोड़ो, इनमें कुछ नहीं रखा, इसमें नुकसान ही है, ठीक है। आज हमारा नुकसान होगा तो कल तुम्हारा नुकसान होगा। तो क्या बनाया गया, वर्ल्ड बैंक वगैरह सिस्टम। देखो, the Bretton Woods agreement was signed in July 1944 in USA. USA में हुआ ये अग्रीमेंट, ठीक है, 1944 में। By this agreement the International Monetary Fund and World Bank were established. क्या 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 एस्टेब्लिश किया गया? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के भैया पैसे का रखरखाव कैसे होगा, और वर्ल्ड बैंक को एस्टेब्लिश किया गया टू प्रेजर्व ग्लोबल इकोनॉमी, क्योंकि जो पैसा है भाई इकोनॉमी उसी से चलती है, समझे गाइज। इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखता हूं कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Later on British government abolish dash law. बाद में चल के ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये वाला लॉ हटा दिया था। कौन सा लॉ हटा दिया था? Sugar cane law, corn law, tomato law या नन। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखता हूं कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। आप चाहो तो ए, बी, सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.